हेलो my dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे Components of Cost, जो कि वेरियस कंपोनेंट होते हैं कॉस्ट के, prime cost, factory cost, manufacturing cost and total cost. Friends, आप एक बात ध्यान रखना कि जितना ज़्यादा आप शेयर करोगे, जितना अच्छा रिस्पॉन्स आएगा वीडियोस का, उतना ही हमें मोटिवेशन मिलेगा और वीडियोस बनाने के लिए। तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करना वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो शुरू करते हैं। प्राइम कॉस्ट क्या होती है? Prime cost is the sum of the direct material cost, direct labour and direct expenses. Prime cost में डायरेक्ट कॉस्ट आती है, direct cost, direct material cost, direct labour cost and direct expenses. अगर आपको नहीं समझ आ रहा है direct, uh, labour cost, direct material cost, direct expenses क्या होते हैं, तो पहले वाली वीडियोस देख लेना, सभी मैंने करवाया हुआ है, ठीक है। तो, अ, ये सब, अ, किया हुआ है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। फैक्ट्री कॉस्ट क्या होती है? कॉस्ट जो कि प्राइम कॉस्ट और जो कि, अ, फैक्ट्री एक्सपेंसेस जो होंगे, यानी फैक्ट्री कॉस्ट में क्या आएगा, प्राइम कॉस्ट प्लस फैक्ट्री के जो भी एक्सपेंसेस होंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट क्या होगी, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट में जो कि फैक्ट्री कॉस्ट, ये जो फैक्ट्री कॉस्ट आ गई प्लस में एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस आ जाएँगे। मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट में फैक्ट्री कॉस्ट के साथ साथ एडमिनिस्ट्रेटिव भी ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट आता है total cost. Total cost is the sum of the manufacturing cost, sale expenses and distribution expenses. यानी total cost is equal to manufacturing cost, sale वाला भी ऐड कर देंगे, then distribution के जो भी एक्सपेंसेस लगेंगे वो भी ऐड कर देंगे, तो टोटल कॉस्ट आ जाएगी। ये तो टोटल कॉस्ट आ गई। Then क्या होता है, सेलिंग प्राइस जो होता है ना, selling price is the sum of total cost and profit. ये टोटल कॉस्ट जो आई है ना, प्लस में प्रॉफिट ऐड किया जाता है, ठीक है। यानी कि, अ, कस्टमर कितना प्राइस पे करेंगे अगर हम कोई प्रोडक्ट सेल करेंगे, तो सेलिंग प्राइस होता है टोटल कॉस्ट प्लस प्रॉफिट या लॉसेस माइनस लॉसेस, ठीक है, प्लस माइनस यानी कि प्रॉफिट एंड लॉसेस, ठीक है। सेलिंग प्राइस जो होगा टोटल कॉस्ट में हम ऐड करते हैं प्रॉफिट को या लॉस को माइनस करते हैं। नेक्स्ट ये लैडर है जो कि कॉस्ट इन्वॉल्व होता है, वेरियस कॉस्ट, अ, जो इन्वॉल्व होती हैं इस तरीके से दिखाया गया है, एक जैसे कि लैडर की तरह, जैसे कि direct material cost, direct labour cost and direct expenses, ठीक है। ये फिर उसके बाद ये क्या है, डायरेक्ट कॉस्ट है। Then ये जो आ, आ जाएगा फैक्ट्री को एक्सपेंसेस आए, आ जाएँगे, फैक्ट्री एक्सपेंसेस, then prime जो कॉस्ट आ जाएगी। हर एक स्टेप पे क्या है, कॉस्ट इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है। Then, अ, जो फैक्ट प्राइम कॉस्ट आ गई, ये सभी मिला के देखो, दोबारा से देखो, ये सब तीनों मिला के आ गई प्राइम कॉस्ट, ठीक है। और ये इसमें ऐड कर दिया फैक्ट्री एक्सपेंसेस को, तो आ जाएगी फैक्ट्री कॉस्ट, ठीक है। इसमें ऐड कर दिया फैक्ट्री कॉस्ट में एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस ऐड कर दिया तो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आ जाएगी। मैन्युफैक्चरिंग में सेल एंड डिस्ट्रीब्यूशन भी ऐड कर दिया तो टोटल कॉस्ट आ जाएगी। अब टोटल कॉस्ट में से हम प्लस माइनस कर सकते हैं तो सेलिंग प्राइस सेट कर सकते हैं। तो एक तरीके से ये जो है ना लैडर ऑफ कॉस्ट है, यानी कि पहले जो था तीनों कॉस्ट को मिला के डायरेक्ट तो प्राइम कॉस्ट आ गई। अब प्राइम में फैक्ट्री एक्सपेंसेस ऐड कर दिया फैक्ट्री कॉस्ट आ गई, फैक्ट्री में एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस ऐड कर दिया तो मैन्युफैक्चरिंग आ गई, और जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट में टोटल जो सेल एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऐड कर दिया तो टोटल कॉस्ट आ गई। और टोटल कॉस्ट के लिए हम क्या करते हैं, प्लस माइनस प्रॉफिट करते हैं ना, लॉस होगा तो माइनस करेंगे, प्रॉफिट होगा तो प्लस करेंगे, तो सेलिंग प्राइस आ जाएगा। तो ये था डिस्कशन, आई थिंक आपको हेल्पफुल लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स से शेयर जरूर करना। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thank you, have a nice day.